और आइए बात करते हैं उस खबर की जो सीधे सीधे आपकी जेब पर प्रभाव डालती है। जी हां, पेट्रोल डीजल एक बार फिर से महंगा हो चुका है। आज दो दिनों के बाद में एक बार फिर पेट्रोल और डीजल की कीमत में बढ़ोतरी हुई है। पेट्रोल और डीजल में 38 पैसे प्रति लीटर तक महंगाई देखने को मिली है, बढ़ोतरी देखने को मिली है। अब अगर हम दिल्ली की बात करें तो पेट्रोल डीजल यहाँ 35 पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ है। आपको बताएं, फरवरी महीने में 15वीं बार ये ऐसा मौका आया जब पेट्रोल डीजल के दाम 15वीं बार बढ़े हैं। दिल्ली में पेट्रोल अब 90 रुपए प्रति लीटर के पार पहुंच चुका है। लेकिन अगर हम अन्य प्रदेशों की बात करें तो कई जगहों पर तो 100 के पार पहले ही पेट्रोल डीजल पहुंच चुका था और अब जब ये बढ़ोतरी हुई तो इसका प्रभाव और देखने को मिलेगा। लोगों में नाराजगी भी है, चिंता भी है कि भाई उनका बजट का क्या होगा, किस तरह से वो अपने बजट को संभालेंगे, क्योंकि सिर्फ पेट्रोल डीजल के दाम ही नहीं बढ़े, इसके साथ ही अन्य जो चीजें हैं उस पर भी, ट्रांसपोर्टेशन पे भी इसका सीधा सीधा असर नजर आएगा। चाहे वो सब्जियां हो या अन्य जो चीजें इंपोर्ट एक्सपोर्ट होती हैं वो भी महंगी हो जाएंगी। इन बड़ी कीमतों को लेकर दिल्ली के लोगों का क्या कहना है वो सुनिए।
कहाँ 80 का 10 रुपये, जिसको डेली 100 किलोमीटर अप डाउन करना हो वो कैसे करेगा? सीएनजी पे तो कार वर्क करेगी नहीं, और पेट्रोल पे कैसे वर्क करें हम?
हमारी जो जेब है, हमारी जेब का बजट के हिसाब से पेट्रोल इतना बढ़ गया है कि हमारा जो है ना दिन पर दिन आना जाने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि इतना खर्चे बढ़ते जाएंगे, सैलरी तो लिमिटेड है, मगर खर्चे दिन पर दिन इतने बढ़ते जाएंगे तो हमारा तो फिर घर कैसे चलेगा।
जी इतनी महंगाई हो गई है, क्या कर सकते हैं हम, गरीब आदमी है। कहाँ पहले 76 चल रहा था, अब जाके 90 रुपये हो गया है। और 90 रुपये का भी तेल डलवाते हैं हम जैसे, तो उसमें से भी पेट्रोल पंप वाले काट लेते हैं तेल, और कंपनी वाले ज़्यादा भी नहीं पैसे देते, 14-15 हज़ार रुपये मिलते हैं, खर्चे भी मुश्किल चलते हैं हमारे। इस गरीबी में तो पूछो मत, बहुत बुरा हाल है हमारा पेट्रोल से।
तो लोगों के चेहरे पर मायूसी है और चिंता भी कि भाई जिसकी आमदनी, और खासतौर से पिछले अगर कोरोना के वक्त की बात करें तो किसी तरह की कोई ग्रोथ नहीं हुई, अप्रेजल नहीं हुआ लोगों का। और जिस तरह से अब आपने सुना भी कि अगर पैसे ही नहीं बढ़े तो महंगाई वो कैसे संभालेंगे, ये महंगाई का बोझ कैसे संभालेंगे। मेरे सहयोगी जुड़ रहे हैं दिल्ली से, राहुल भी मेरे साथ में जुड़ रहे हैं और मुंबई से शैलेंद्र भी जुड़ रहे हैं। लेकिन राहुल, सबसे पहले मैं आप ही का रुख करना चाहूंगी। राजधानी दिल्ली, यहाँ पर भी पेट्रोल डीजल लगातार महंगा हो रहा है, लोगों की चिंता लगातार बढ़ रही है। आखिर कहां तक पहुंचेगा ये आंकड़ा?
देखिए, कोरोना काल के बाद, लॉकडाउन के बाद दिल्ली में 19 रुपए के आसपास पेट्रोल महंगा हो गया है। इस वक्त मैं चाहूंगा कि मेरे विजय दिखाने की कोशिश करें कि जो इस वक्त का दाम है वो 90 रुपये 93 पैसे है, यानी 91 रुपये के आसपास पहुंचने वाला है। 19 रुपये की बढ़ोतरी हुई है। 2 दिन की राहत जरूर मिली थी, लेकिन आज सुबह 35 पैसे के आसपास वृद्धि हो गई। अगर दिल्ली की बात करें, क्योंकि पूरे देश में सुबह 6 बजे दाम बढ़ाए जाते हैं, तो सुबह 6 बजे राजधानी दिल्ली में भी दाम बढ़ गए। दिल्ली वालों के लिए समस्या यह है कि दिल्ली में जो पेट्रोल के दाम है वो आसपास के सभी शहरों से ज़्यादा है, यानी उत्तर प्रदेश में बात की जाए नोएडा, गौतम बुद्ध नगर की, गाजियाबाद की, हरियाणा में गुड़गांव की, फरीदाबाद की, वहां से ज्यादा दाम दिल्ली में है, क्योंकि BJP शासित राज्यों ने कुछ अर्सा पहले अपने वैट में कटौती की थी, लेकिन दिल्ली में कटौती नहीं हुई।
जी
दिल्ली वालों को क्या चुनाव का इंतजार करना होगा तब जाए कटौती होगी, क्योंकि मेघालय में, आसाम में, पश्चिम बंगाल में कई राज्य सरकारों ने अपने वैट में कटौती की है, लेकिन दिल्ली सरकार ने अभी तक ऐसा कोई फैसला नहीं लिया है।
जी राहुल,
दिल्ली में अभी भी कोरोना के केस आ रहे हैं। ऐसे में नैना, जनता डरती है कि मेट्रो में जाएंगे तो संक्रमण।
बिल्कुल राहुल, अब ऐसे में लोगों का डर, लोगों की चिंता बढ़ना लाजमी भी है। शैलेंद्र, जरा मुंबई का भी हाल बताइए। मुंबई में लोगों की भी चिंता बढ़ रही होगी क्योंकि ये तो 100 के पार, कई इलाकों में तो 100 के पार पेट्रोल पहुंच चुका है।
अब तो बस लोगों को इंतज़ार है कि पेट्रोल की कीमत कब 100 के पार जाएंगे। अगर आज की कीमत की बात करूं तो इस वक्त मैं भारत पेट्रोलियम के एक आउटलेट पर हूं और यहां की अगर स्थिति दिखाऊं तो 97 रुपये 28 पैसे के दर से पेट्रोल बेचा जा रहा है और 88 रुपये 38 पैसे प्रति लीटर की दर से डीजल बेचा जा रहा है। जाहिर है जैसे ही डीजल और पेट्रोल के दामों में बढ़ोतरी होती है तो माल ढुलाई और यात्रियों का यात्रा करना, ये तमाम चीज़ें जो होती हैं वो महंगी हो जाती हैं और इसका सीधा असर आम जनता के जेब पर पड़ता है क्योंकि उन्हें ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं।
जी
और आज की स्थिति ये है कि इतना महंगा डीजल और पेट्रोल है कि लोग अब अपनी निजी गाड़ियों से निकलने के लिए भी सोच रहे हैं और कहीं ना कहीं इसे लेकर अब वो चिंता में आ गए हैं, क्योंकि जो इस बार की अगर बात करें फरवरी की तो लगातार 15वीं बार डीजल और पेट्रोल के दाम बढ़े हैं।
जी शैलेंद्र, बिल्कुल शैलेंद्र, और अभी अगर 20 से 22 दिनों के अंदर ही अगर 15वीं बार इस तरह के ये पूरे तेल के दाम बढ़े तो आने वाले वक्त में क्या होगा?
तो ऐसे में चिंता जो है।
राहुल और शैलेंद्र, आप दोनों का बहुत शुक्रिया।